भारत की एक ऐसी मिसाइल जो 13 मिनट में बीजिंग और मात्र धाई मिनट में इसलामाबाद पहुंच सकती है भारत की ऐसी मिसाइल जो दुश्मन को सांस लेने या पलक जपकने तक का मौका नहीं देती इस मिसाइल की गती दुश्मनों को ड़़ाने वाली है आखिर भारतिया सेना के बेड़े में वो कौन सी मिसाइल है जिससे पाकिस्तान और चीन हर समय खौफ में रहता है ओडिशा के अब्दुलकलाम वीलर आईलेंड पर अगनित्री मिसाइल का सफल परिक्षन किया गया ग्यारा साल हो चुके हैं इस मिसाइल को सेना में शामिल हुए या एक इंटरमेडियन रेंज की बैलेस्टिक मिसाइल है जो परमाण हत्यार ले जाने में सक्षम है हालां कि पारमपरिक और थर्मोबेरिक हत्यारों से भी हमला कर सकती है इसमें एक साथ कई टार्गेट पर हमला करने वाली तक्नीक MIRV जैसी ही सामान टेक्नलोजी है अगनी तरी मिसाइल की सबसे बड़ी खाश्यद उसकी गती है लेकिन उससे पहले हम इसकी रेंज की बात करते है इस मिसाइल की रेंज 3-5,000 किलोमेटर बताई जाती है अरब देश, इंडोनेशा, म्यामार जैसे कई देश इसकी जद में है यानि आप चारों तरफ अपनी शुरक्षा के लिए इस मिसाइल का इस्तमाल कर सकते हैं अगनी 3 मिसाइल की गती में 15 है यानि 18,522 किलोमेटर परते घंटा ये गती डरावनी है यानि 5-6 किलोमेटर परते सेकंड की स्पीड इस गती में उड़ने वाली मिसाइल दुष्मन को सांस लेने या पलक जपगने का मौका नहीं देती 17 मिटर लंबी इस मिसाइल का वजन 50,000 किलोग्राम है कहते हैं कि एक अगनित्री मिसाइल बनाने में 25-35 करोड रुपए की लागत आती है इसे 8YR ट्रांस्पोर्टर इरेक्टर लॉंचर से छोड़ा जाता है आपको बता दे कि चीन की राजधानी बीजिंग की दिल्ली से हवाई दूरी 3791 किलोमेटर है अगनित्री मिसाइल 5-6 किलोमेटर परते सेकंड की स्पीड से चलती है उस हिसाब से बीजिंग की दूरी 12.6 मिनट में पूरी हो जाएगी वही पाकिस्तान की राजधानी इसलामबाद की हवाई दूरी 619 किलोमेटर है यहाँ तो अगनित्री मिसाइल मातर 5-5 मिनट में ही तबाई मचा देगी अगनित्री मिसाइल को सुधारा गया है इसके बाद 2007 में फिर परिक्षर किया गया टार्गेट की धज्या ओड़ा दी गई अगनित्री मिसाइल भारत की मिसाइलों में सबसे भरोसे मंद, ताकतवर और तेजगति की मिसाइल है अगर भारतिय मिसाइल अगनित्री की यह जानकारी आपको पसंद आई है तो हमारे इस यूटूब चैनल गजेटा पोस्ट को जरू सस्क्राइब करें ब्यूरो रिपोर्ट गजेटा पोस्ट नई दिल्ली